दोस्तों क्या होता है मेरे साथ, मैं वैसे भी बहुत सारे जो होती है निगेटिव जो होती है कमेंट, मैं उसे इग्नोर मारता हूँ, लेकिन फ्रेंड्स कुछ मेरे सामने एक ऐसे कमेंट आए हैं जो कि हमारे सिस्टर जूही कुमारी, ठीक है, मेरी सिस्टर ही हमको बोलेंगे क्योंकि सभी मेरी सिस्टर ही है, तो इन्होंने ही कमेंट किया कुछ ऐसी बात जो कि फ्रेंड्स आप लोग के मन में क्वेश्चन पक्का ही एराइज होता होगा। तो हम आज इसी के बारे में एक्सपोज करने वाले हैं और ये पूरी बात समझने वाले हैं इन्होंने ऐसा क्यों बोला और मैंने वीडियो में ऐसा क्या किया था जो इतनी उनकी सुनने पड़ी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सुन लीजिए, जूही कुमारी ने क्या किया ठीक, ठीक ग्यारह घंटा पहले, ये किस वीडियो में किया फ्रेंड्स, तो मैंने जब बताया था बिहार बोर्ड एस टी एग्जाम के बारे में अपडेट बारे में, तो उन्होंने इसमें कमेंट किया था, तो आप जाकर शायद इसमें कमेंट उनका देख सकते हैं। आप देखो अगर जूही कुमारी जी को अगर खुद ख़राब लग रहा है तो मैं उनसे चाहता हूँ माफ़ी, लेकिन बट आपके इस कमेंट की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स को हेल्प मिल जाएगी यार, ठीक है, तो इस बात को समझो आप। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अरे बीएड एग्जाम चौदह जून दो हज़ार बीस को होगा या फिर नहीं होगा, सभी न्यूज़ बताओ, क्यों गलत बता रहे हो, और तुम सब अगर बीएड एग्जाम कैंसिल होता है तो क्या पेपर में नहीं छपता, मुझे यूट्यूब से बिल्कुल ही उम्मीद नहीं है क्योंकि तुम सब फेक न्यूज़ बनाते हो और मुझे तुम पर विश्वास नहीं है। तो फ्रेंड्स इन्होंने अपने दिल की भड़ास काफ़ी अच्छे से कमेंट में निकाली है और मेरे ख्याल से बहुत अच्छा किया इन्होंने कमेंट में निकाला। अब मैं थोड़ा सा मैं इनको उत्तर दे दूँ कि पहली बात जो आप यहाँ पर पेपर की रट लगा रखी हो, तो मैंने जो आपको आर्टिकल के बारे में बताया था कि यहाँ की बिहार बीएड की एग्जाम कैंसिल हो जाएगी, तो फ्रेंड्स आपको जूही जी मैंने पेपर आर्टिकल ही बताया था और मैं आपको पेपर कटिंग में दिखाऊंगा क्योंकि कितने सारे स्टूडेंट्स हैं बिना पेपर कटिंग देखे हुए विश्वास नहीं करते। तो फ्रेंड्स क्या करोगे, जब आप जाओगे वेबसाइट के ऊपर में, मैं उसका लिंक भी आपको अपने दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चिंता मत कीजिए। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप वेबसाइट के ऊपर में जाओगे ना, तो मैं दिखा देता हूँ फ्रेंड्स आप लोग को यहाँ पर सर्च करो Bihar BEd न्यूज हिंदुस्तान, ठीक है, आप यहाँ पर सर्च करो। तो जैसे यहाँ पर सर्च करोगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर आर्टिकल निकल के आती है और आप लोगों को साथ अच्छे से पता होगा कि मैं दिन में करीब करीब पचास से साठ आर्टिकल पढ़ता हूँ और बिना आर्टिकल पढ़े मैं किसी भी बात के बारे में कंफर्म होकर न्यूज़ आप लोगों को नहीं बताता हूँ, ये मेरे अंदर खूबी है। तो इस आर्टिकल में दोस्तों जाओगे तो पहली बात ये हिंदुस्तान पेपर का है और हिंदुस्तान पेपर या हिंदुस्तान वेबसाइट एक ही है, तो आप इस बात को यहाँ पर नहीं कीजिए। और यहाँ देखिए लिखा हुआ है बिहार बीएड की प्रवेश परीक्षा पर लग सकता है ग्रहण, इस पर आप कमेंट यहाँ पर खोलो तो फिर आपको ऐड के बाद में वो वेबसाइट, मैं इसका लिंक भी आपको अपने दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। और मैंने इसी के बारे में यहाँ पर आप लोग बताया था और आप लोगों ने इसी के बारे में सुना था। अब जहाँ तक जूही जी बात आई पेपर कटिंग की, तो चिंता मत कीजिए, आप जैसे कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो कि पेपर कटिंग पर विश्वास करते हैं, जबकि उनको हिंदुस्तान पेपर का इतना अच्छा आर्टिकल दिखा दिया तब भी आपको विश्वास नहीं हुआ। फिर भी मैं आपको पेपर कटिंग दिखा देता हूँ चौदह जून को क्यों नहीं होगी। देखिए मैं दिखा देता हूँ पेपर कटिंग आपको। और वो देखो ये पेपर कटिंग फ्रेंड्स यहाँ पर ये है, देखिए बीएड प्रवेश परीक्षा पर लग सकता है ग्रहण, जो पेपर कटिंग में लिखा हुआ था वही पेपर कटिंग यहाँ लिखी हुई थी। और ये फ्रेंड्स ये पटना की न्यूज है, पटना का पेपर में ये आई थी, काफ़ी छोटी आर्टिकल में, साथ आप लोगों ने ध्यान भी दिया होगा। और जो बात मैंने उस वीडियो में बताई थी फ्रेंड्स, टू कॉपी इस वीडियो में यहाँ पर ये भी लिखी हुई है।
तो अगर इस बात के बारे में संभावित अगर तिथि कोई बनेगी या फिर कोई भी न्यूज होगा जूही जी, तो मैं सबसे पहले आप सभी स्टूडेंट्स को दूंगा। और इस बात की डर मन से निकाल दीजिए कि मैं आपको कोई फेक न्यूज़ दूंगा। तो थोड़ा बहुत बिलीव तो आपको करनी पड़ेगी, मान के चलते हैं यूट्यूब कुछ होते हैं जो कि धोखाधड़ी करते हैं, लेकिन उनमें से मैं नहीं। और आगे से सोच समझकर सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर कमेंट कीजिए कि क्या लिखना है नहीं लिखना है। कभी भी कोई भी यूट्यूब पर फेक नहीं होती है। कुछ कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो फेक वीडियो बनाते हैं, बट मैं नहीं। तो इस बात के बारे में यहाँ पर सोच समझ के चलिएगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। पेपर कटिंग विश्वास करने वालों, कभी पेपर कटिंग के अलावा आर्टिकल भी पढ़ लिया करो। मेरे तरह आर्टिकल पढ़ो, सुबह के लेकर छः बजे से लेकर शाम के आठ बजे के बीच में पचास से साठ आर्टिकल पढ़ के ही न्यूज़ देता हूँ। तो ऐसे मत बोला क्यों, ठीक है। तो अगर बुरा लगा, मैं ज़्यादातर निगेटिव कमेंट को यहाँ पर इग्नोर मारता हूँ। अगर, अगर बुरा लगा दिल से चाहता हूँ माफ़ी आप सभी से, किसी को मैं ठेस पहुँचाने का मकसद नहीं थी, लेकिन अगर एग्जाम अपडेट आएगी तो मैं सबसे पहले दूंगा। और बस यहाँ तक बढ़े हो तो देखो नीचे एक लाइक बटन होगा, उसे क्लिक कर दो। और अभी जाना मत, नीचे सब्सक्राइब बटन भी क्लिक कर दो, क्योंकि अभी अभी आपको अपडेट मिली है, वो आगे भी चाहते हो अपडेट पाना तो मिलती रहेगी। और घंटे वाले बटन क्लिक करके जाना। अगर ज़्यादा चाहते हो तो मैंने इंस्टा पे फॉलो कर लेना, इंस्टा के भी लिंक मैं दे दिया हूँ, जाके जाके वहाँ पर सबसे पहले अपडेट पा लेना किसी भी न्यूज़ के बारे में स्टेटस में देखकर। Good bye.